हम सब जानते हैं कि एक शिक्षक बच्चों के भविश्य को समबारने वाला आदर्श होता है शिक्षक का कर्तव्य न केवल ज्यान देना है बलकि जीवन के सही रास्ते पर भी ले जाना है मगर जब वही शिक्षक अपनी सीमाय तोड़ कर एक निर्दोष की जिन्दगी को बरबाद करने पर उतर आए तब समाज का भरोसा तूट जाता है ऐसा ही एक मामला उजागर हुआ है द्वारिका नगर निवासी, अंजना सिंग, पति महेंदर सिंग चोहान का जो जीडीसी कॉलेज रिवा में मैट्स की एचोडी हैं परंतु उनका यह सम्मानित पद एक आदिवासी महिला के लिए अभिशाप बन गया मामला ग्राम पंचायत बंभनी अजमेर का है जहां रन्नु कोल नामक आदिवासी महिला अपनी कड़ी महनत से अपने परिवार का भरण पोशन करती है समाज के उपेक्षित वर्ग से होने के बावजूद रन्नु ने अपने लिए एक छोटा सा घर बनाने का सपना देखा था उसी गाउं के एक किसान ने उसे घर बनाने के लिए जमीन भी दे दी ताकि रन्नु अपनी ग्रिहस्थी को समवार सके रन्नु ने अपनी हर छोटी बड़ी जरूरतों में कटोती करके एक-एक पैसे को इकठा किया और उसी जमीन पर अपने घर की नीव रखी लेकिन यही सपना रन्नु के लिए एक दू स्वपन में बदल गया अंजना सिंग जो एक प्रभावशाली शिक्षिका है और रन्नु पर अपनी ताकत का कहर बरपाया उन्होंने रन्नु के घर के चारों और खाई खुदवा दी जिससे उसे अपने जाना भी नामुम्किन हो गया नकेवल यह बलकि रन्नु के द्वारा करवाय गये बोरवेल को भी मिट्टी से ढखवा दिया गया उसके जीवन का हर स्रोत चाहे वह पानी हो या बिजली सभी को तोड़ फोड़ दिया गया अंजना सिंग ने उसके सौर उर्जा के पैनल तोड़वा दिया गया जिससे रन्नु का घर अंधेरे में डूब गया भूषे हैं बेड़दे हैं अब हम तहां जई हमाए में पैसा लगा भी पैसा के भरकत को सरह या पैसा हमा गरी मनाई कि हम आपन भाईसी पाडी गोरु गदाह बेंच किया यह करान हो तो हम ही कहां मिले या हम कहां निकल के चले जए ज़ेगे तरा कि धरा की धरा दिहनीं जैसी भी से हुआ हुआन डार पलंकी कुल ये पैण तरा के धरा दिहनी ह जैसे हुआ मेकाद ही हिं। नहीं करो हम बाग के चले जए हम अमरे घर गंबांए ये कृइस हिर हरा ही जनकित्र भाजी होई रही है आब आहरेकं हम कहां चले जए हम घर बनबॉआ है इतना परेसां करूग करें चु序ख दम